सब्सक्राइब करें हमारा चैनल देसी आयूर्वेद और ग्यान और बेल बटन को दवाएं हमारी लेटस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए देसी आयूर्वेद और ग्यान में आपका स्वागत है बहुत से लोगों को खाना ना पचने की शिकायत हो जाती है खाना ठीक से हजम ना हो तो पेट में गैस, भारीपन, बेचैनी, उल्टिया, जी, मचलना, चक्कराना आधी शिकायते होने लगती है आज की जीवन शैली में समय ऐसमय खाना, देर तक बैट कर काम करते रहना, या भूक लगने पर उल्टा सिधा कुछ भी खा लेना, आम बात हो गई है ऐसे में बहुत से लोगों को खाना ना पचने की शिकायत हो जाती है इनसे बचने के लिए करें ये उपाए एक नीमबू को काट कर उस पर सेंधा नमक वे काली मिर्च लगा कर गरम राक पर भून ले, फिर इसे चूसें, इससे खाना शिगर पचेगा और अपच की शिकायत कम हो जाएगी नमबर दो, दही में भुना हुआ जीरा, नमक तथा काली मिर्च डाल कर रोजाना खाने से अपच रोग जड़ से खतम हो जाता है नमबर तीन, बथुए का रस और पपीता भी अपच में बहुत उप्योगी होते हैं नमबर चार, अनानास की फांक पर नमक और काली मिर्च डाल कर खाएं नमबर पांच, प्याज काट कर उस पर नीम्बू का रस निचोड़ कर रोजाना खाएं नमबर चे, एक चमच पिसी हुई अजवायन और थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर सवेरे खाली पेट पानी के साथ लेने से भी अपच में लाब पहुँचता है नमबर साथ, दो लोंग लेकर उन्हें पीस ले, आधे कब गर्म पानी में डाले, फिर ठंडा होने पर इस पानी को पी ले रोजाना ऐसा दिन में तीन बार करने से लाब होगा अगर हमारी दी गई जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करे